कितना समय और लगेगा इसका पूरा काम कंप्लीट होने में?
छः महीने।
और लगभग जैसे क्या काम चला हुआ है, जैसे मिट्टी साइड में किस प्रकार पोर्शन चला
Are आरीवाल का वर्क चल रहा है अभी।
और आज आपको ये ग्राउंड रिपोर्ट है हम दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे की दिखाने वाले हैं। और सबसे पहले आपको दिखाने वाले हैं कि किस पॉइंट पर हम खड़े हैं। तो दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे के जिस पॉइंट पर खड़े हैं, पहले उस पॉइंट को आप बारीकी से देख लीजिए और फिर आगे आप समझने का काम कीजिएगा। दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे का शुरुआती पॉइंट जो देखो आपको ये दिखाई दे रहा है, ये आगे की तरफ हम बात करें तो KMP का जॉइंट पड़ता है। KMP के जॉइंट से आगे इसका निर्माण कार्य चलने वाला है और यहाँ पर मिट्टी डाल के आगे का निर्माण कार्य शुरू किया गया है। यहाँ पर पिलर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, तो आप देख सकते हैं इसका शुरुआती पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है। अगर बात करें उस साइड साइड में KMP है, KMP आपको अभी दिखाई नहीं देगा, लगभग यहाँ से चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पर KMP आपको दिखाई देगा। KMP की अगर बात करें तो KMP पर इसको इसका डायरेक्ट जॉइंट होने वाला है, वहाँ पर टोल प्लाजा स्थापित किया जाएगा। मैं जूम के माध्यम से आपको दिखा दूँ तो आपको ये जो रोड दिखाई दे रहा है, ये एक रोड दिखाई दे रहा है इधर से इधर, ये बहादुरगढ़ से वाया आसोदा खरखोदा वाला रोड है। यहाँ पर फल पुल का निर्माण कार्य किया जाएगा। इसके बाद जो गाड़ियाँ होंगी जो यहाँ से सफ़र करेंगे एक्सप्रेसवे के माध्यम से जम्मू कटरा, वे सीधा ऊपर से वो करेंगे, यहाँ पर किसी प्रकार का टोल नहीं लगाया जाएगा। इससे आगे बात करें तो यहाँ का निर्माण कार्य लगभग जो अधिकारी हैं उनसे हमने बात भी की, वो कह रहे हैं कि लगभग छः महीने के अंदर कंप्लीट कर लिया जाएगा। और नीचे से आप एक बार देखें ध्यान से, ये ऊपर वाला एरिया है, नीचे वाला एरिया की पहले क्या होता था, बाउंड्री नहीं होती थी, तो यहाँ पर बाउंड्री साफ तौर पर कर दी गई है कि इस प्रकार की बाउंड्री यहाँ स्ट्रेच में रहने वाली है। यहाँ तक आपको ये जो पहली बाउंड्री दिखाई दे रही है ना कि इसकी दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेस की, इस बाउंड्री तक मिट्टी का निर्माण कार्य किया जाएगा, यानी कि मिट्टी को यहाँ से ऊपर तक उठाया जाएगा, इस लेवल तक, इस लेवल तक यहाँ मिट्टी ऊपर तक उठाई जाएगी। इससे आगे आपको जो मिट्टी दिखाई दे रही है ना, उस मिट्टी से आगे ध्यान देंगे तो एक बाउंड्री और दिखाई दे रही है, वो आउटर बाउंड्री होगी इसकी, क्योंकि आने वाले समय में इसे जब एक्सटेंड किया जाएगा तो इसकी बाउंड्री का निर्माण कार्य इसी प्रकार से यहाँ पर किया जाने वाला है। अगर इस एक्सप्रेसवे की बात करें, आगे आपको क्रेन दिखाई दे रही होगी, ये मिट्टी डालने का काम करे और बड़ी संख्या में वहाँ पर ट्रक्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये ट्रक्स भी यहाँ पर इनको आगे बढ़ाने का काम लगातार कर रहे हैं। अगर मिट्टी की बात करें, नीचे जैसे होता है राख डिस्पोजल वर्क के माध्यम से नीचे कुछ हद तक राख को भी डिस्पोज करने का कार्य किया गया है, ताकि एक्सप्रेसवे को ग्रीन फील्ड तरीके से भी बना दिया जाए। यहाँ पर अगर बात करें एनओसी की, एनओसी जो है, एनओसी यहाँ पर मिल चुकी है पर्यावरण विभाग से। जो पेड़ इसके अंडर आने थे उन पेड़ों को काटने का कार्य लगभग लगभग हो चुका है। अगर इसके दूसरे पोर्शन को हम ध्यान से देखेंगे तो दूसरे पोर्शन पर आप जाएं तो उस साइड भी मिट्टी का काम चला और ये लगभग चौंतीस किलोमीटर का स्ट्रेच केसीसी बिल्डकॉन कंपनी के द्वारा किया जा रहा है और छः महीने में इसे कंप्लीटली तैयार करके जनता को समर्पित करने का काम किया जाएगा। अब अगर हम इसके दूसरी तरफ देखें तो आप ध्यान से देखेंगे इसका लेवल लगभग यहाँ पर कर दी, बराबर कर दिया गया है, क्योंकि ये लास्ट वाली बाउंड्री है। जो दूसरी बाउंड्री लगेगी वो यहाँ से आपको जो खुदाई का वर्क दिखाई दे रहा है ना, यहाँ से दूसरी बाउंड्री का निर्माण कार्य किया जाएगा और इस बाउंड्री को भी इससे अटैच करने का कार्य किया जाएगा। शुरुआती दौर में अगर बात करें तो इसका लगभग लगभग काम कंप्लीट हो चुका है और काफ़ी जल्द दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे पर वाहन रफ्तार बढ़ते आपको दिखाई देंगे। इसी प्रकार यहाँ लगातार निर्माण कार्य इसी प्रकार चला हुआ है। और बात करें वाहनों की और यहाँ पर काम करने की, तो अलग अलग कंपनियों को टेंडर आवंटित करने का भी काम यहाँ पर किया गया है। तो एक बार अपना,
मेरा नाम कुलदीप सिंह,
आप किस पोस्ट पे हो, यहाँ पे क्या काम कर रहे हो?
Highway supervisor.
तो जैसे कितना समय और लगेगा इसका पूरा काम कंप्लीट होने में, और लगभग जैसे क्या काम चला हुआ है, जैसे मिट्टी साइड में किस प्रकार पोर्शन चला
छः महीने। Are आरीवाल का वर्क चल रहा है अभी।
और कितने आदमी लगे हुए हैं इस, इस पोर्शन में?
इस
जैसे स्टार्टिंग की और कंपनी जो वर्तमान में कंपनी है जो आपकी, कौन सी कंपनी
के C C Buildcon private limited company है।
और कितने किलोमीटर का स्ट्रेच है ये लगभग?
चौंतीस किलोमीटर का।
लगभग छः महीने में कंप्लीट हो जाएगा।
जी।
और उद्घाटन की अगर बात करें तो साल के अंदर इसका उद्घाटन कार्य कर दिया जाए।
जी, दो हज़ार चौबीस में हो जाएगा।
चलो धन्यवाद भाई साहब आपका। दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे की आपको ये ग्राउंड रिपोर्ट थी जिसके माध्यम से हमने दिखाया कि किस प्रकार यहाँ पर कार्य चला हुआ है। अलग अलग कंपनियाँ यहाँ पर कार्य कर रही हैं, जगह जगह पर स्टॉक लगे हुए हैं। मेरे पीछे आपको वहाँ पर एक स्टॉक यानी कि आप देखेंगे तो दिखाई देगा कि वाहनों के लिए एक अच्छी सुविधा भी देने का काम किया गया है। अगर बात करें दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे की तो इसका निर्माण कार्य लगभग छः महीने का जो टाइम है उसके अंदर पूरा कर लिया जाएगा और यहाँ पर हर प्रकार की फैसिलिटी देने का काम किया जाएगा। एक्सप्रेसवे पर टोल प्लाजा स्थापित किए जाएंगे। हर बड़े जो रोड होंगे, जो जिलों को जोड़ने वाले रोड होंगे, स्टेट हाईवे होंगे, नेशनल हाईवे होंगे, उनसे भी इस एक्सप्रेसवे की कनेक्टिविटी को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। और साथ ही शुरुआती दौर में एक खासियत चली थी कि इसके साइड में बुलेट ट्रेन अमृतसर तक तक जाएगी, तो वो प्रोजेक्ट लगभग कैंसिल हो चुका है। बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के लिए दूसरा रूट निर्धारित किया जा चुका है। प्रकार आपने आज की वीडियो के माध्यम से कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे से अटैच होने वाले दिल्ली जम्मू कटरा एक्सप्रेसवे की ग्राउंड रिपोर्ट देखी। आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी और ग्राउंड रिपोर्ट के माध्यम से आपको कैसा लगा कि कितनी जल्दी इसका निर्माण कार्य हो जाएगा। पिछले दिनों हवाई यात्रा के मार्ग से भी यहाँ के अगर बात करें तो मंत्री, जो परिवहन मंत्री हैं हमारे नितिन गडकरी जी, उन्होंने यहीं से हेलीकॉप्टर के माध्यम से इस पूरे एक्सप्रेसवे का जायजा लेने का भी कार्य किया था और उन्होंने भी वायदा किया था कि काफ़ी जल्द इसका निर्माण कार्य करके जनता को समर्पित कर दिया जाएगा।
तो देख सकते हैं आप जिस प्रकार आपको दिखाई दे रहा है, बड़ी संख्या में वाहन जो तेल के वाहन हैं, वो भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर इनको सप्लाई करने का, गाड़ियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्ट्रेच तक तक पहुंचाने का भी कार्य कर रही हैं। अगर बात करें इनकी शुरुआती पॉइंट की, जो अधिकारी हैं वे ज़ोर से लगे हुए और पिछले दिनों पिछले दिनों की बात करें तो हवाई यात्रा के मार्ग से नितिन गडकरी जी द्वारा भी इसका निर्माण कार्य किया गया था और इस स्ट्रेच को काफ़ी जल्द कंप्लीट करके जनता को समर्पित करने का भी कार्य किया जाएगा। इस स्ट्रेच को लेकर लगातार प्रयास किए जा रहे हैं और स्ट्रेच का लगभग निर्माण कार्य कंप्लीट हो चुका है, तो इसको लेकर लगातार प्रयास जनता और पक्ष के लिए समर्पित किया जाने का भी कार्य किया जाने वाला।